सर, क्या आपको लगता है कि एक मस्बूत राश्ट्र बनाने के लिए एक मस्बूत सेना होनी चाहिए? देखे, हमारे पास दस लाख सैनिक है. मैं चाता हूँ कि आप यह समझें कि एक देश को छोड़ कर कोई भी इस देश पर बंबारी करने के नहीं सोचता. हाँ, आप यह समझ लीजिए. अभी हमारा जगड़ा उससे है जो पहले इस देश का हिस्सा था और अब हमारा पड़ोसी है. ठीक है? अब हम यह बदल नहीं सकते. इस पर हमारा खर्चा कितना है? एक छोटे से जगड़े के लिए हमारा निवेश कितना है? बहुत ज़्याद है. इस समय हम फ्रेंच टेसल्ट फाइटर्स खरीदने की सोच रहे हैं. हर एक कीमत 600 करोड है. बूम! एक क्राश और एक सेकंड में खत्म. ठीक है? मिरा मतलब, हमारे पास सेना जरूर होनी चाहिए. दुनिया की चेतना अभी वैसी नहीं हुई है कि लोग बिना सुरक्षा के रह सकें, एक मजबूत सेना जरूरी है. और ऐसा है भी, इसे कई तरीकों से विक्सित करना होगा, ऐसा किया जाएगा. मैं एक कॉन्फरेंस में चर्चा कर रहा था और वो डिसॉल्ट की बात कर रहे थे. मैंने का, आप चाइनीज हवाई जहास क्यों नह हाँ, डिसॉल्ट के तुलना चाइनीज हवाई जहास से नहीं कर सकते, पर चाइनीज हवाई जहास ओड़कर बम गिरा सकते हैं. और यही माइने रखता है. और कीमत 10 गुना कम है. हम युनाइटेट स्टेट्स आफ अमेरिका से युद्ध नहीं छेडने वाले. अगर हमारी चाइस्तान में डीजल या कोईले के 100 पावर स्टेशन स्थापित करें. उन्हें फ्री में बिजली दीजिए. या पैसे लीजिए. अगर आप कहेंगे तो हमारी कंपनिया यह कर लेंगी और उन्हें यहाँ निवेश करने दीजिए. अगर वो यहाँ पैसे लगाते हैं, तो वो यहाँ बम नहीं गिराएंगे. अगर आप अपना पैसा वहाँ लगाते हैं, तो आप उन पर बम नहीं गिराएंगे. छोटी मोटी जड़पे होंगी. हम वागा बॉडर पर छोटा मोटा जगड़ा कर सकते हैं. हम एक दूसरे के साथ ऐसा करते रहते हैं. हमें यह इसलिए हमें उनका समान करना चाहिए. वो सिर्फ नातिकता नहीं सिखाते. उनका मन ऐसा है. ठीक है? तो वो एक मजबूत सेना की बात कर रहे हैं. मजबूत सेना बिलकुल ज़रूरी है. पर दुश्मन से लड़ने की तैयारी की बजाए, दुश्मन को मिटा देना सबसे अ खत्म कर दिया. यह आपका कालपनिक दुश्मन. ठीक है? अगर चाइना नहीं, तो पाकिस्तान, पाकिस्तान में पैसा निवेश कीजिए. दूसरा दुश्मन भी खत्म. और कौन आप पर बम गिराना चाहता है? मैं पूछ रहा हूँ. कोई नहीं. तो आप अपने काम पर ध काला जा सकता है. यह एक दिन में नहीं होगा. अगले 10-15 सालों में आप अपनी दुश्मनी को खत्म कर सकते हैं.